खेल मंत्री संदीप सिंह व सांसद नायब सिंह सैनी ने भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस व पिहोवा में मुख्यमंत्री की छह अप्रैल को होने वाली रैली को लेकर पिहोवा हलके के कई गांवों का दौरा किया। हरियाणा के खेल एवं युवा मामले मंत्री सरदार संदीप सिंह ने कहा कि आगामी छह अप्रैल को पिहोवा में मुख्यमंत्री मनोहर लाल के नेतृत्व में विशाल रैली आयोजित की जाएगी। इसमें मुख्यमंत्री हलके के विकास के लिए करोड़ों रुपए की घोषणाएं करेंगे। संयोग से इसी दिन भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस भी है। इस रैली में भाजपा के प्रदेश प्रभारी और प्रदेशाध्यक्ष सहित तमाम वरिष्ठ नेताओं को भी आमंत्रित किया जाएगा। खेल मंत्री संदीप सिंह सांसद नायब सैनी के साथ गांव धनीरामपुरा, अरुणाया, जुरासी, हरिगढ़ भोरख, बोधनी व संतपुरा में आयोजित कार्यक्रमों में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि अपने खत्म हो रहे वजूद को बचाने के लिए विपक्षी दल अब भ्रामक प्रचार पर उतर आए हैं। लोगों के बीच जाकर उन्हें गुमराह करने की ड्यूटी विपक्षी दलों ने अपने कार्यकर्ताओं को दी है, लेकिन लोगों को सतर्क रहते हुए यह देखना है कि देश हित में कौन सा नेता सबसे अधिक बेहतर कार्य कर सकता है। उन्होंने बताया कि हिंद की चादर गुरु तेग बहादुर साहिब जी महाराज के चार सौवें साला प्रकाश पर्व पर चौबीस अप्रैल को पानीपत में विशाल समागम आयोजित किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सभी दलों, सभी नागरिकों और सभी धर्मों के लोगों को निमंत्रण दिया है। उन्होंने कहा कि यह कार्यक्रम सभी का साझा होगा, इसलिए इसमें बढ़ चढ़कर भाग लें। खेल मंत्री संदीप सिंह ने ग्रामीणों की समस्याएं भी सुनी और उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द ही सभी समस्याओं का निराकरण कर दिया जाएगा। इसके साथ ही गांव के निकट अंबाला हिसार बाईपास पर दुर्घटनाओं को रोकने के लिए यहां अंडरपास या ओवरब्रिज बनाने की मांग को भी केंद्र सरकार के समक्ष रखा जाएगा। सांसद नायब सैनी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सतर्कता के चलते कोरोना की पहली लहर में भी भारत यूरोप और अमेरिका के अपेक्षा काफी सुरक्षित रहा। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में ही भारत के चिकित्सा वैज्ञानिकों ने आठ महीने के अंदर कोरोना की दो दो वैक्सीन तैयार करके दुनिया भर में उनकी सप्लाई दी और भारत के साथ साथ दूसरे देशों के नागरिकों के जीवन को भी बचाया। उन्होंने कहा कि देश की करोड़ों की आबादी को निःशुल्क वैक्सीन दी गई है। सांसद नायब सैनी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे विश्व में भारत का डंका बजाया है। पहले जब अफगानिस्तान में तालिबानियों ने कब्जा किया तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की फ्लाइटें वहां एयरपोर्ट पर उतरी और वहां से श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज की प्रतियों और साथ में सिख व हिंदू समाज के लोगों को सुरक्षित भारत लेकर आई। इसी तरह यूक्रेन और रूस की लड़ाई में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रयास से बाईस हजार छात्रों को वहां से सुरक्षित निकाला गया, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि भारतीयों की तरफ आंख उठाकर भी देख ले। सांसद ने गांव धनीरामपुरा में पंचायत को विकास कार्यों के लिए पाँच लाख रुपए, अरुणाया में पाँच लाख, हरिगढ़ भौरख में पाँच लाख सांसद और पाँच लाख खेल मंत्री संदीप सिंह ने दोनों ने कुल दस लाख देने की घोषणा भी की।
इस अवसर पर निवर्तमान सरपंच प्रवीण सैनी, सतीश सैनी, युधिष्ठिर बहल, जिला सचिव रामकिशन दुआ, मंडल प्रधान राकेश पुरोहित, विनीत गोयल, मंडल महामंत्री मास्टर सतपाल, आदित्य बहल आदि मौजूद रहे।